नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Easy Naukri चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020। अब फ्रेंड्स छोटी सी वीडियो है, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं है। सारे खेल रत्न पुरस्कार आपको याद नहीं करने, केवल कुछ ही याद करने। मैं बताऊंगा कौन-कौन से याद करने हैं और वो ये यूजुअली एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं फ्रेंड्स, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। तो ये राष्ट्रीय खेल पुरस्कार में ही आते हैं। और सबसे पहले राजीव गांधी खेल पुरस्कार का पहला अवार्ड कब दिया गया था? ये 91 92 सत्र में दिया गया था। 1991 से 92 में दिया गया था पहला अवार्ड। किसे दिया था? ये एम पी पी सी एस में, यू पी पी सी एस में और एसएससी लेवल के एग्ज़ाम में ये पूछा गया है कई बार। पहला राजीव गांधी खेल पुरस्कार दिया गया था विश्वनाथ आनंद को। कब दिया गया था? उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। और विश्वनाथ आनंद जो कि शतरंज के खिलाड़ी हैं, ठीक है, विश्वनाथ आनंद, इन्हें पहला राजीव गांधी खेल पुरस्कार दिया गया था। ये जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक है। और ये भी याद कर लीजिएगा उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में ये अवार्ड बना था, ठीक है। अब बात करते हैं राजीव गांधी खेल पुरस्कार किसी को मिलता है तो उसे कितनी राशि मिलती है। तो दोस्तों राजीव गांधी खेल पुरस्कार में पच-, विजेता जो है 25 लाख रुपए जीतता है, यानी कि इसमें जो पुरस्कार में राशि दी जाती है 25 लाख रुपए दी जाती है, याद रखिएगा। अब देख लेते हैं फ्रेंड्स, ये किस मंत्रालय के द्वारा खेल पुरस्कारों की घोषणा की जाती है। तो यूजुअली खेल से रिलेटेड है तो कौन करता है? तो खेल मंत्रालय ही करता है, ठीक है। Ministry of youth and sport authority करती है, खेल मंत्रालय करता है, स्पोर्ट मिनिस्ट्री करती है, ठीक है। अब बात करते हैं वर्तमान में भारत के खेल मंत्री कौन है, ये और इम्पोर्टेंट होता है, तो वो है किरण रिजिजू, ठीक है। कौन है? किरण रिजिजू, ठीक है। इनकी जो कंस्टिट्यूएंसी है ये अरुणाचल प्रदेश से आते हैं। इन्हें किरण रिजिजू को वॉइस ऑफ नॉर्थ ईस्ट भी कहा जाता है, ये जरूर याद कर लीजिएगा। वॉइस ऑफ नॉर्थ ईस्ट के नाम से इन्हें पुकारा जाता है क्योंकि अरुणाचल प्रदेश से आते हैं। और किरण रिजिजू और जो कि भारतीय प्रभार के मंत्री हैं, यानी कि खेल मंत्रालय जिनके हाथ में, और इन्हें नॉर्थ ईस्ट राज्य की आवाज़ के नाम से जाना जाता है अगर मैं हिंदी में बात करूं, ठीक है। वॉइस ऑफ नॉर्थ ईस्ट कहा जाता है किरण रिजिजू को, याद रखिएगा। अब बात करते हैं राष्ट्रीय जो राजीव गांधी खेल पुरस्कार होते हैं ये किसके द्वारा नवाजा जाता है। तो दोस्तों खेल मंत्रालय तो पुष्टि करता है खेल अवार्ड की, और जो बांटे जाते हैं वो राष्ट्रपति इन्हें बांटता है, ठीक है, खिलाड़ियों को। इस बार तो वर्चुअली हुआ था, वीडियो कॉलिंग से हुआ था, ठीक है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन चल रहा है। और बात करूं राजीव गांधी खेल पुरस्कार में कुल कितने अवार्ड दिए जाते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए, टोटल 43 अवार्ड दिए जाते हैं, याद रखा। कितने दिए जाते हैं? 43।
अगला मैं बात करूं, अब बात आती है खेल दिवस की। तो खेल दिवस बेसिकली कब मनाया जाता है? तो उनतीस अगस्त को हर साल मनाया जाता है खेल दिवस। और किसकी याद में? मेजर ध्यानचंद, जो कि हॉकी के प्लेयर थे, हॉकी के जादू जादूगर भी कहा जाता है ना, इनकी याद में खेल दिवस भारत में उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। अब बात करते हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 की। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 कितने खिलाड़ियों को मिला, सबसे पहले आपको ये याद रखना है, ठीक है। तो टोटल पाँच खिलाड़ियों को मिला। कौन कौन है? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित रोहित शर्मा है, जो कि फ्रेंड भारतीय क्रिकेट टीम के ओपनर हैं। मरियन थंगावेलू हैं, जो कि पैरा एथलीट हैं। दोस्तों एक चीज़ मैं बताऊं, रोहित शर्मा सबको पता है कि क्रिकेटर हैं, ठीक है, लेकिन मनिक बत्रा, मरियमपत थंगावेलू और विनेश फोगाट और रानी रामपाल, इन्हें जरूर याद कर लेने का और इनका पेशा जरूर याद कर लेगा, क्योंकि ये पूछा जाता है, ठीक है। आमतौर पर स्टूडेंट को पता होता है कि इन्हें राजीव गांधी खेल पुरस्कार मिला है, लेकिन कईयों को दस परसेंट जो स्टूडेंट है उन्हें ये नहीं पता होगा कि ये किस खेल से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ये ज़रूर इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मरियन थंगावेलू याद कर लीजिएगा, ये एक पैरा एथलीट है, ठीक है, इन्हें राजीव गांधी मिला है। मनिक बत्रा की मैं बात करूं तो ये टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं, इन्हें राजीव गांधी पुरस्कार मिला है। विनेश फोगाट जो कि कुश्ती से हैं, इन्हें राजीव गांधी मिला है। और रानी रामपाल जो कि हॉकी की कैप्टन है और हॉकी की खिलाड़ी हैं, ठीक है, इन्हें राजीव गांधी खेल पुरस्कार मिला है, ठीक है, याद कर लीजिएगा, ठीक है। एक बार आप ऐसे भी ट्राई कर सकते हैं, रानी रामपाल हॉकी से रिलेटेड हैं, विनेश फोगाट कुश्ती से हैं, मनिक बत्रा टेबल टेनिस से हैं, मरियन थंगावेलू पैरा एथलीट हैं और रोहित शर्मा तो आपको पता ही है, ठीक है। तो ये इनका जो पेशा है ये जरूर याद करके जाना है एग्जाम में, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आप फोटो भी देख सकते हैं फ्रेंड्स, जो कि स्पोर्ट मिनिस्ट्री ने डाली थी अपनी ट्विटर पे, वहाँ से मैंने ये लेके आपको दिखाने के लिए डाली है फ्रेंड। राजीव गांधी खेल पुरस्कार जो कि श्री रोहित शर्मा, श्री मरियन मरियन पंत टी पैरा एथलीट हैं, अभी मैं बताया ऊपर। मनिक बत्रा जो कि एक टेबल टेनिस हैं, रेसलिंग से हैं मिस विनेश फोगाट और रानी रामपाल जो कि हॉकी की खिलाड़ी हैं, हॉकी की कैप्टन भी है। तो इन्हें जो पांच खिलाड़ी हैं टोटल, उन्हें राजीव गांधी खेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब बात करते हैं Dronacharya अवार्ड की। तो दोस्तों Dronacharya अवार्ड दिया गया है कई लोगों को, ठीक है, कई जो कोचेज़ हैं उनको दिया जाता है Dronacharya अवार्ड में, कोचेज़ में, ठीक है। एक तो लाइफलाइन कैटेगरी में दिया जाता है, एक रेगुलर कैटेगरी में। रेगुलर कैटेगरी में दिया है, लेकिन मैंने इस वीडियो में समावेश नहीं किया क्योंकि वो इम्पोर्टेंट बिल्कुल नहीं है, तो उससे पढ़ के भी कोई लाभ नहीं है, ठीक है। अब मैं बता दूं लाइफलाइन कैटेगरी में भी कई व्यक्तियों को मिला है, कई कोचेज़ को मिला है द्रोणाचार्य पुरस्कार। तो केवल हम इसमें ये देखेंगे इम्पोर्टेंट कौन कौन से हैं, ठीक है। वैसे पहले मैं एक बार बता दूं किन किन को मिला है। धर्मेंद्र तिवारी जो कि तीरंदाजी के कोच हैं और इन्हें अवार्ड मिला है। पुरुषोत्तम राय जो कि एथलीट से संबंधित हैं, शिव सिंह बॉक्सिंग से संबंधित है, रमेश पठानिया हॉकी से हैं, कृष्ण कुमार हुड्डा कबड्डी से हैं, विजय भालचंद मुनीश्वर पहला लिफ्टर हैं, नरेश कुमार टेनिस हैं और ओम प्रकाश दहिया कुश्ती से रिलेटेड है। तो इन सब व्यक्तियों को मिला है फ्रेंड Dronacharya Award, ठीक है। कोचेस के क्षेत्र में, यानी कि कोचेस, भारतीय कोचेस को दिया जाता है, ठीक है। और इसमें इम्पोर्टेंट मैं बताऊं आपको याद क्या करना है। सबसे पहले आपको याद करना जो धर्मेंद्र तिवारी जी हैं, धर्मेंद्र तिवारी जो कि तीरंदाजी से रिलेटेड हैं और इन्हें लाइफ लाइफ टाइम अचीवमेंट यानी कि लाइफ टाइम कैटेगरी के जो अवार्ड मिला है वो धर्मेंद्र तिवारी को मिला है तीरंदाजी में। ये ज़रूर नाम याद कर लेना, ठीक है, ये पूछा जा सकता है क्योंकि तीरंदाजी के पूछे जाते हैं और एक बॉक्सिंग के पूछे जाते हैं। शिव सिंह इनका नाम है, बॉक्सिंग से रिलेटेड है, लाइफ टाइम कैटेगरी में इन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला है। और आप कबड्डी का भी याद कर सकते हैं, कृष्ण कुमार हुड्डा और टेनिस नरेश कुमार, ठीक है। ये मुश्किल से तीन से चार ऐसे हैं जो आप याद कर सकते हैं और एग्जाम में पूछा जा सकता है। एक पुरुषोत्तम राय हैं जो एथलेटिक्स से रिलेटेड हैं, आप इन्हें याद कर सकते हैं, सब याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एक बार Dronacharya Award आप देख सकते हैं पूरा, मैं बता चुका हूँ। धर्मेंद्र तिवारी, पुरुषोत्तम राय, शिव सिंह, रमेश पठानिया, कृष्ण कुमार हुड्डा, विजय भालचंद मुनीश्वर, नरेश कुमार, ओम प्रकाश दहिया। तो बेसिकली तीन से चार आपको याद करने की ज़रूरत है। अगला देख लेते हैं फ्रेंड्स, अगला है, ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार में ही एक ट्रॉफी और दी गई थी, मौलाना अब्दुल अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 2020। तो ये कैसे मिली है? ये हमेशा एक यूनिवर्सिटी को ही दी जाती है, तो इस बार जो दी गई है मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद जो कि भारत के शिक्षा मंत्री थे, और इन्हीं की याद में फ्रेंड्स ये दी गई है पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़, ठीक है, याद रखिएगा। खेल में एक और पुरस्कार होता है अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी, तो ये मिली है पंजाब विश्वविद्यालय जो कि चंडीगढ़ में स्थित है, ठीक है, याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है एग्जाम में, ठीक है। अब बात करते हैं अर्जुन पुरस्कार की। तो अर्जुन पुरस्कार कई लोगों को मिला हुआ है फ्रेंड्स, और कुछ विशेष झलकियां मैं दिखा दूं। अतानु दास तीरंदाजी से रिलेटेड हैं, दूती चंद जो कि एथलेटिक्स हैं, इन्हें मिल चुका है। सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी को ही मिल गया है। चिराग शेट्टी जो कि बैडमिंटन से हैं, विशेष बंगवंशी बास्केटबॉल से हैं, मनिक कौशिक, लवलीना बोरगोहेन, ईशांत शर्मा। तो दोस्तों ईशांत शर्मा जो कि क्रिकेट से रिलेटेड है, याद कर लीजिए, पूछा जा सकता है एग्जाम में। और दीप्ति शर्मा ये महिला क्रिकेट टीम से हैं, ये भी क्रिकेटर से क्रिकेटर हैं, ये याद कर लीजिए, पूछा जा सकता है, इन्हें भी Arjun Award मिला है। अजय आनंद सावंत की बात करूं तो ये घुड़सवारी से हैं। संदेश झिंगन, अदिति अशोक, आकाशदीप, दीपिका, दीपक, सरिका सुधकर काले खो खो से हैं। दत्तू बबन बोकानाइल बोकानल रोइंग से हैं। मनु भाकर मनु बेकर जो कि फ्रेंड शूटिंग चैंपियन है, और सौरभ चौधरी भी निशानेबाजी हैं, ये याद कर लीजिएगा, ठीक है, सारे याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आगे पढ़ के भी कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन इसमें से मैं इम्पोर्टेंट निकालूं तो इम्पोर्टेंट आपको याद करना अतानु दास सबसे पहले तीरंदाजी से रिलेटेड हैं। ड्यूटी चंद क्योंकि ये एथलेटिक हैं, ये पूछा जा सकता है अर्जुन पुरस्कार में। अर्जुन पुरस्कार में और आपको याद करना है ईशांत शर्मा और दीप्ति शर्मा, ठीक है। इसके बाद हम बात करें तो चिराग शेट्टी जो कि बैडमिंटन से रिलेटेड है, इन्हें अर्जुन पुरस्कार मिला है, ये आपको याद रखना है। अब बात करते हैं मनु भेकर जो कि फ्रेंड शूटिंग से रिलेटेड है, इन्हें निशानेबाजी से ही है, अर्जुन पुरस्कार मिल गया है। सौरभ चौधरी और मनु भेकर दोनों ही आपको याद करने हैं, केवल इसमें केवल सात ऐसे मिले हैं जो आपको केवल याद करने हैं, ठीक है। अतानु दास, ड्यूटी चंद, चिराग शेट्टी, ईशांत शर्मा, दीप्ति शर्मा, मनु भेकर, सौरभ चौधरी, ये ऐसे इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स जो एग्जाम में ये पहले भी पूछे गए हैं और इन्हें आपके अर्जुन पुरस्कार मिला है, ये जरूर याद कर लेना। अब बात करते हैं फ्रेंड्स ध्यानचंद पुरस्कार की। तो ध्यानचंद पुरस्कार किन्हें मिला है? तो बेसिकली ध्यानचंद पुरस्कार कुलदीप सिंह भुल्लर, जिंसी फिलिप एथलेटिक्स, प्रदीप गंधे, तृप्ति मुरगुंडे बैडमिंटन से हैं, एन उषा, लक्खा सिंह मुक्केबाजी, सुखविंदर सिंह संधू फुटबॉल से संबंधित हैं, अजीत सिंह हॉकी से हैं, मनप्रीत सिंह कबड्डी से हैं, जे रंजीत कुमार पैरा एथलीट हैं और सत्य प्रकाश तिवारी ये पैरा बैडमिंटन से संबंधित हैं। मंजीत सिंह की मैं बात करूं रोइंग से हैं, सचिन नाग तैराकी से हैं, नंदन पाल टेनिस से हैं, नेत्रपाल हुड्डा कुश्ती से हैं, ठीक है। अब इसमें इंपॉर्टेंट बात करूं, वैसे दोस्तों इतना लंबा एग्जाम में नहीं पूछा जाता ध्यानचंद पुरस्कार किसे मिला, क्योंकि बहुत लोगों को मिलता है। फिर भी अगर मैं एक दो नाम बताऊं तो ध्यानचंद पुरस्कार सबसे पहले आपको याद करना है मनप्रीत सिंह, ठीक है। मनप्रीत सिंह जो कि कबड्डी से रिलेटेड है, आमतौर पे न्यूज़ में रहते हैं, इन्हें ध्यानचंद पुरस्कार मिला है। एन उषा आपको याद करना है, एन उषा याद करना है कि इन्हें अर्जुन जो ध्यानचंद पुरस्कार है वो मिल गया, ठीक है। लक्खा सिंह जो कि मुक्केबाजी से हैं, ये आपको याद करना है, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। और ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुझे दिखाने, एक अजीत सिंह याद कर लीजिएगा जो कि हॉकी से रिलेटेड है, इन्हें ध्यानचंद पुरस्कार मिला है, ठीक है। तो फ्रेंड्स जितने भी नाम है सब याद करने की ज़रूरत नहीं है, आप भी अपनी तरफ से इम्पोर्टेंट इसमें क्वेश्चन छांट सकते हैं, देख सकते हैं कि कौन से इम्पोर्टेंट है, ठीक है। बेसिकली जो हॉकी, क्रिकेट और पैरा एथलेटिक्स से रिलेटेड व्यक्ति होते हैं वहीं से एग्ज़ाम ज़्यादातर बनते हैं, या फिर फुटबॉल से हो, ठीक है। तो ये तीन चार ऐसे खेल हैं जिनसे कोई संबंधित व्यक्ति है उसे कोई अवार्ड मिला है तो वो ज़रूर आपको याद करना चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम में ये पूछा जाता है। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही लेके आया था, जिसमें कि मैंने सारी चीज़ आपकी कवर कराई राष्ट्रीय खेल पुरस्कार से रिलेटेड, और कुछ static gk भी लाया जो कि पहले कभी एग्ज़ाम में भी ये पूछे गए हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो वाकई आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ के साथ Easynaukri चैनल को भी सब्सक्राइब करें, और इस वीडियो के नीचे लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, हमारे टेलीग्राम से जुड़ना ना भूलिए। वहाँ आपको डेली बेसिस पे नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं फ्रेंड्स, ताकि आप उन्हें पढ़कर अपने भविष्य की एक नई रूपरेखा तय कर सकें। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं अगली वीडियो कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ फिर लेके आऊँगा आपके सामने। बहुत बहुत धन्यवाद।